दोस्तों, आज का वीडियो jet Airways को लेकर रहने वाला है, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक बार ज़रूर बताना चाहेंगे कि हम इस वीडियो में ये नहीं बताने वाले कि jet Airways की उड़ानें कब से चालू होने वाली है और कब तक jet Airways चालू हो पाएगी। इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं वो ये रहने वाली है कि jet Airways के चालू होने के लिए इस समय क्या-क्या समस्याएं आ रही है और क्यों यहाँ पर jet Airways अभी तक चालू नहीं हो पा रही, या फिर जो चालू होने की डेट है वो आगे क्यों बढ़ती जा रही है। यदि आप रेगुलर बेसिस पर हमारी न्यूज़ देख रहे होंगे तो हम आपको अपडेट करते रहते हैं कि jet Airways को लेकर क्या डेवलपमेंट चल रहा है और jet Airways का मामला कहां पर फंसा हुआ है। लास्ट वीडियो में हमने आपको jet Airways के स्लॉट्स को लेकर जानकारी दी थी कि jet Airways के जो पुराने स्लॉट्स हैं, जो कि शुरुआत में इस बात की प्रॉमिस की गई थी कि jet Airways के सभी पुराने स्लॉट्स jet Airways को वापस कर दिए जाएंगे। अभी इस समय ऐसा होता हुआ नहीं दिख रहा, क्योंकि jet Airways को बंद हुए अब तकरीबन दो साल होने वाले हैं और टेम्परेरी बेसिस पर jet Airways के स्लॉट्स दूसरी airlines कंपनियों को दिए गए थे। अब उन airlines कंपनियों ने उन सभी स्लॉट्स के ऊपर अपनी उड़ानों को ऑपरेट करने के लिए नए एयरक्राफ्ट भी खरीद लिए हैं और फ्लाइट्स क्रू मेंबर्स और पायलट्स की भर्ती भी कर ली है। यदि डीजीसीए ऐसा करती है कि पुराने स्लॉट्स jet Airways के जो भी हैं वो अगर jet Airways को दे देती है तो यहाँ पर उन सभी airlines कंपनियों के लिए बड़ी मुसीबत आ सकती है। इसलिए यहाँ पर डीजीसीए की तरफ से ये बताया गया है कि जैसे जैसे jet Airways की तरफ से स्लॉट्स को लेकर एप्लीकेशन आएगी वैसे वैसे jet Airways को स्लॉट्स दे दिए जाएंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स एक बात समझना बहुत ज़रूरी है कि किसी भी airlines कंपनी के लिए स्लॉट्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहते हैं। बिना स्लॉट्स के कोई भी airlines कंपनी अपनी उड़ानों को ऑपरेट नहीं कर सकती। यहाँ पर jet Airways के लिए जो सबसे वैल्यूबल और सबसे इम्पोर्टेंट था वो jet Airways के स्लॉट्स ही थे। सबसे ज़्यादा jet Airways के पास जो स्लॉट्स थे वो MumbaiAirport के थे। MumbaiAirport के अकेले तकरीबन एक सौ दस स्लॉट्स थे। इंडिगो airlines जो कि भारत की सबसे बड़ी airlines कंपनी है उससे भी ज़्यादा स्लॉट्स jet Airways के पास थे। और यहाँ पर jet Airways के बंद होते ही jet के सभी स्लॉट्स को दूसरी airlines कंपनियों को एलोकेट कर दिया गया। और अब खुद यहाँ पर गवर्नमेंट को भी समझ में नहीं आ रहा कि jet Airways के स्लॉट्स को वापस कैसे jet Airways को दिया जाए, जो कि इस समय सबसे बड़ी समस्या बनकर सामने आ रही है jet Airways के लिए। अब गवर्नमेंट और यहाँ पर jet Airways के नए मालिक को ही आपस में मिलकर बैठकर ही फैसला लेना पड़ेगा कि आगे का रास्ता कैसे रहने वाला है। लेकिन जो भी है jet Airways की मुश्किलें अभी बरकरार है। उम्मीद है कि आपको jet Airways में अभी लेटेस्ट क्या चल रहा है उसको लेकर आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी। अभी फ़िलहाल इस वीडियो में बस इतना ही रखते हैं। ऐसी और काम की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर फॉलो करके रखें। जैसे ही कोई भी गुड न्यूज़ आएगी jet Airways को लेकर तो हम अवश्य ही आपको अपडेट करते रहेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए jet Airways की जो समस्या है वो हमने आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की।